हरियाणा के Gurugram में बुधवार सुबह तेंदुआ घुस आया। इस दौरान उसने एक युवक को जख्मी कर दिया, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। अभी तेंदुए की लोकेशन शहर के करीब पाँच किलोमीटर दूर बताई जा रही है। तेंदुए को पकड़ने के लिए वाइल्ड लाइफ की टीमें पिंजरा लेकर पहुंच गई हैं। फिलहाल उसका कोई पता नहीं चल पा रहा है। Gurugram के narsinghpur के रहने वाले महेश ने बताया कि सुबह छह बजे तेंदुए को देखा गया। उसने इसकी सूचना तुरंत Gurugram पुलिस को दी, जिसके बाद Gurugram पुलिस और वाइल्ड लाइफ की टीमें मौके पर पहुंच गई है। तेंदुए को देखने के लिए लोगों की भीड़ जमा होने लगी। उसके किसी घर में घुसे होने की संभावना जाहिर की जा रही है, जिसको लेकर टीमें लगातार सर्च ऑपरेशन कर रही हैं। वाइल्ड लाइफ टीम का कहना है कि सर्दियों में जंगल में ज़्यादा ठंड होने की वजह से धूप की तलाश में अक्सर तेंदुए रिहायशी इलाके में आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। हरियाणा के Gurugram में बुधवार सुबह तेंदुआ घुस आया। इस दौरान उसने एक युवक को जख्मी कर दिया, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। अभी तेंदुए की लोकेशन शहर के करीब पाँच किलोमीटर दूर बताई जा रही है। तेंदुए को पकड़ने के लिए वाइल्ड लाइफ की टीमें पिंजरा लेकर पहुंच गई हैं। फिलहाल उसका कोई पता नहीं चल पा रहा है। Gurugram के narsinghpur के रहने वाले महेश ने बताया कि सुबह छह बजे तेंदुए को देखा गया। उसने इसकी सूचना तुरंत Gurugram पुलिस को दी, जिसके बाद Gurugram पुलिस और वाइल्ड लाइफ की टीमें मौके पर पहुंच गई है। तेंदुए को देखने के लिए लोगों की भीड़ जमा होने लगी। उसके किसी घर में घुसे होने की संभावना जाहिर की जा रही है, जिसको लेकर टीमें लगातार सर्च ऑपरेशन कर रही हैं। वाइल्ड लाइफ टीम का कहना है कि सर्दियों में जंगल में ज़्यादा ठंड होने की वजह से धूप की तलाश में अक्सर तेंदुए रिहायशी इलाके में आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। हरियाणा के Gurugram में बुधवार सुबह तेंदुआ घुस आया। इस दौरान उसने एक युवक को जख्मी कर दिया, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। अभी तेंदुए की लोकेशन शहर के करीब पाँच किलोमीटर दूर बताई जा रही है। तेंदुए को पकड़ने के लिए वाइल्ड लाइफ की टीमें पिंजरा लेकर पहुंच गई हैं। फिलहाल उसका कोई पता नहीं चल पा रहा है। Gurugram के narsinghpur के रहने वाले महेश ने बताया कि सुबह छह बजे तेंदुए को देखा गया। उसने इसकी सूचना तुरंत Gurugram पुलिस को दी, जिसके बाद Gurugram पुलिस और वाइल्ड लाइफ की टीमें मौके पर पहुंच गई है। तेंदुए को देखने के लिए लोगों की भीड़ जमा होने लगी। उसके किसी घर में घुसे होने की संभावना जाहिर की जा रही है, जिसको लेकर टीमें लगातार सर्च ऑपरेशन कर रही हैं। वाइल्ड लाइफ टीम का कहना है कि सर्दियों में जंगल में ज़्यादा ठंड होने की वजह से धूप की तलाश में अक्सर तेंदुए रिहायशी इलाके में आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं।